तो देखिए दोस्तों, कल तक हमने कहाँ तक कर लिया था वो कंप्लीट, उससे आगे चलते हैं, ठीक है ना। इसमें हमने कल तक कर लिया था यहाँ तक। तो चलिए दोस्तों, आज का सेशन है किसके लिए करा चुका हूँ, यूपी जी के चल रहा है हमारा। यूपी जी के का आज का सेकंड क्लास है, अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो, ठीक है, बताना क्या बताना ही है आपको तो। और ये आपकी सेकंड क्लास हो जाएगी जिसमें हम कर रहे हैं यूपी जी के, ठीक है, यूपी जी के, ठीक है स्टूडेंट। इसमें हम यूपी की आने वाली वैकेंसी जितनी भी हैं सभी को मतलब एक वे में रखते हुए सभी की दोस्तों जो जी के उनमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारा कुछ हम इस क्लास में जो सीरीज चला रखी है हमने उत्तर प्रदेश जनरल स्टडीज़, ठीक है, इसमें कवर अप करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। और बाकी आपने देख ही लिया होगा, कल हमने क्लास कराई थी, कल हमारी पहली क्लास थी और थोड़ी सी दोस्तों अभी नज़ला जुकाम खांसी सब चीज़ हो रखा है, तो इसकी वजह से दोस्तों आपकी पहली क्लास भी इतनी खास नहीं हो पाई थी और आज भी है दोस्तों, बस थोड़ा सा कल के मतलब कंपेयर में आज कम है बट है, ठीक है, कोई बात नहीं, थोड़ा तो इश्यू तो चलता रहेगा क्योंकि हर किसी के साथ में कुछ ना कुछ रहती है, कोई ना कोई प्रॉब्लम, बट कोई नहीं, हम अपनी क्लास को बहुत बेस्ट वे में कराने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। तो करते हैं दोस्तों आज का सेशन स्टार्ट, जिसमें आपको कराया जाएगा दोस्तों यूपी जी के। जितने भी स्टूडेंट नए हैं वो चैनल पर विजिट कर रहे हैं, क्या करना है दोस्तों उनको, उनको एक काम करना है, चैनल पर जाइए, एक सब्सक्राइब का ऑप्शन आता है रेड कलर का, उस पर टैप करिए, ठीक है। फिर एक आता है आपका कौन सा दोस्तों, बेल का ऑप्शन आता है, उस बेल पे भी टैप करिए, जिससे कि आपको सारी की सारी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही फास्ट तरीके से मिल जाए, ठीक है ना। इतना काम करना है जो भी नए स्टूडेंट है। करते हैं दोस्तों सेशन स्टार्ट, आगे कंटिन्यू करते हैं। तो कल क्या हुआ था दोस्तों, हम कल कर रहे थे उत्तर प्रदेश में मुगल शासन का पतन हुआ। कब? जैसे जैसे समय बीतता चला गया था, ठीक है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा क्या हो रहा था कि जो स्टार्टिंग हुई थी ना उत्तर प्रदेश की, जब <clears throat> हमारे गौतम बुद्ध जब ये सब लोग चले गए थे, उसके बाद में आते हैं मुगल, मुगल आते हैं। मुगलों में सबसे ज़्यादा दोस्तों जो हमारे यहाँ पे राज्य किया था वो राज्य किया था किसने, अकबर ने। खासकर किसने दोस्तों, अकबर ने किया था। और फिर इनके बाद में दोस्तों कौन आ जाते हैं, अंग्रेज आते हैं, ब्रिटिश शासन की शुरुआत हो जाती है, ठीक है। तो मुगलों का प्रभाव जो दोआब क्षेत्र तक ही सीमित रह गया था। अब दोआब क्षेत्र क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं पहले तो, ठीक है ना। क्या दोस्तों, दोआब क्षेत्र, पहले इसको हम इरेज कर लेते हैं, ठीक है। दोआब क्षेत्र वो होता है दोस्तों जो दो नदियों के बीच की भूमि हो। कौन सी? दो नदियों के बीच की भूमि। कैसे देखिएगा, जैसे आप मान के चलिए कि ये है आपका पर्वत, हिमालय पर्वत, इस तरीके से समझ सकते हैं। यहाँ से एक नदी निकल के आ रही है यमुना, ये हो गई आपकी यमुना वाई करके, और ये, ये और एक आ रही है आपकी कौन सी दोस्तों, गंगा, ठीक है, गंगा। तो दो नदियां निकल के आ रही हैं ना स्टूडेंट, ये वाली दो नदियां हो गई हमारी, ये एक हो गई यमुना और एक हो गई आपकी गंगा, ठीक है स्टूडेंट।
इसको थोड़ा सा सही से कर लेते हैं, यमुना। तो इन दोनों नदी के जो बीच का जो क्षेत्र है ना, ये वाला क्षेत्र, ये वाला क्षेत्र, जो ये क्षेत्र है ना, इसको कहते हैं हम दोआब क्षेत्र। कौन सा स्टूडेंट? दोआब क्षेत्र कहते हैं इसको, ठीक है। तो क्या हो रहा था दोस्तों, आपने देखा ही होगा कि आगरा जो था, आगरा, आगरा ही तो था दोस्तों मुगलों की जो मतलब इंपॉर्टेंट राजधानी थी जिसमें अकबर ने शासन किया था। तो वो क्षेत्र हमारा इन दो नदियों के बीच में ही तो है। आगरा भी हो गया आपका दोस्तों, ठीक है, ये उत्तर प्रदेश में तो बहती है दोनों नदियां मैक्सिमम, गंगा और यमुना, ठीक है। तो आगरा का ताजमहल हो गया दोस्तों, आपने देखा होगा, तो उसके आसपास में जो नदी निकल के जा रही है वो कौन सी जा रही है? यमुना, ठीक है, यमुना। और दूसरी ओर जा रही है दोस्तों, अगर देखा जाए तो दूसरे छोर पे, छोर पे नहीं कह रहा मैं, थोड़ी सी दूर होगी वहां से गंगा है। तो यानी कि इस तरीके से दोस्तों जो दो नदियों के बीच का क्षेत्र है वो कहलाता है आपका दोआब क्षेत्र। याद हो जाएगा, दोआब क्षेत्र, दो नदियों के बीच की भूमि, ठीक है। आगे देखिए, आगे क्या कह रहे हैं इसमें, सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में उत्तर प्रदेश राज्य की भूमि, जो उत्तर प्रदेश की राज्य की भूमिका थी वो बहुत ज़्यादा ही महत्वपूर्ण थी। उत्तर प्रदेश में कई राजवंशों का राज रहा है, जो कि आप देख पा रहे हो अपनी स्क्रीन पर शामिल है। कौन कौन से राज्य और राजवंश रहे हैं? नंद राजवंश, मौर्य, राष्ट्रकूट, मगध, गुप्त, गुर्जर, शुंग वंश, कुषाण वंश। आगे देखिएगा थोड़ा सा, इसको स्क्रॉल कर लेते हैं, ठीक है, ज़्यादा हो गया, कोई नहीं। कुषाण वंश हो गया आपका, और इसमें आपके कौन सा आ गया अगला, अगला कौन सा है दोस्तों? पाल वंश, मुगल वंश, ठीक है। तो ये थे जो खास और मोस्ट इंपोर्टेंट वंश थे जिन्होंने उत्तर प्रदेश में राज किया। अगर देखा जाए तो इनकी संख्या कितनी है दोस्तों, अगर मैं गिनना चाहूँ तो इनको, अगर तो ये हो गए आपके लगभग, अरे भाई आजा, ये हो गए आपके एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और तीन हमारे हैं नीचे, यानी कि दस, टोटल हो गए दस, ठीक है ना स्टूडेंट। कितने हो गए? दस राजवंश थे जिन्होंने मैक्सिमम, जो मैं बता रहा हूँ दस राजवंश थे, ओहो, जिन्होंने उत्तर प्रदेश में राज किया, ठीक है। और सबसे ज़्यादा दोस्तों रहा वो रहा मुगलों का सबसे ज़्यादा, ठीक है, टाइम पीरियड। आगे देखिए आगे क्या कह रहे हैं दोस्तों। अब दोस्तों ये सब कुछ प्रोवाइड कराया जा रहा है आपको इस कौन से चैनल से, इसी चैनल से। तो इसी चैनल पर दोस्तों आप इसको सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसमें हम आपको दोस्तों क्या क्या कराने वाले हैं। यूपीजी के हो जाएगा आपका, मैथ्स की क्लास भी स्टार्ट कराने वाले हैं स्टूडेंट। मैंने स्क्रॉल कर, मैंने पोल करवाया था तो आपने अधिकतर जो स्टूडेंट है वो एडवांस मैथ के लिए बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट किए हैं। तो कोई नहीं, आपके लिए दोस्तों कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कौन सी दोस्तों कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हम स्टार्ट कराने वाले हैं बहुत अच्छे तरीके से। और साथ ही में दोस्तों जो भी आपका लगता है मुझे साइंस की क्लास लगेगी इंपॉर्टेंट है, तो वो भी क्लास दोस्तों साइंस की क्लास हो गई आपके, ईवीएस की हो गई, बाकी दोस्तों जो ज्योग्राफी बायोलॉजी सब चीज़ें वो सब क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। ज्वाइन कर लेना चैनल को बहुत अच्छे तरीके से। देखिए दोस्तों अब आगे क्या कहना है इसमें, उत्तर प्रदेश का भूगोल और मौसम। तो उत्तर प्रदेश के भूगोल और मौसम के बारे में आप जानकारी ले लेते हैं क्या क्या है उत्तर प्रदेश का भूगोल और मौसम। उत्तर प्रदेश का राज्य कुल क्षेत्र दोस्तों कितना है? दो सौ चालीस नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में। इसका जो टोटल एरिया है ना, ये है उत्तर प्रदेश आपका, यहाँ से लेकर और यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक जो इसका जो टोटल एरिया निकल के आता है वर्ग मीटर में, वर्ग किलोमीटर में, सॉरी किलोमीटर का स्क्वायर, ठीक है, वो कितना है? दो सौ चालीस नौ सौ अट्ठाईस। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कैसे याद करते हो। दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस मैंने तो याद कर रखा है दो सौ चालीस नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। आपको बताइए मुझे ज़रा दोस्तों इंडिया, इंडिया का बताइए आप, इंडिया का कितना है टोटल एरिया बताइए मुझे कमेंट में फास्ट, इंडिया का टोटल एरिया कितना है, ठीक है। और ये भारत के कौन से दोस्तों उत्तरी भाग में स्थित है, जैसे कि मैंने आपको कल भी बता चुका हूँ, ठीक है। यह राज्य अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से साझा करता है। बस एक ही सीमा है दोस्तों इसकी, कौन सी है वो भी नेपाल के साथ में, क्योंकि एक ही मात्र ऐसा देश है ये वाला। ये जो दोस्तों आप सीमा देख पा रहे हो अंतर्राष्ट्रीय सीमा, ये वाली जो है, ये इसको थोड़ा सा दिखना चाहिए, ये वाली जो सीमा है अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, जो किसके साथ में शेयर करता है, नेपाल के साथ में। तो एकमात्र ऐसा देश है कौन सा जो उत्तर प्रदेश के साथ में टच करता है, नेपाल। बाकी कितने स्टेट है, स्टेट कितने हैं स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहूँ तो वह टोटल नौ। कितने हैं? नौ है, जिसमें से एक है यूनियन टेरिटरी दिल्ली, ठीक है। वैसे आठ हो जाएंगे फिर अगर आठ प्लस एक देखा जाए तो, ठीक है स्टूडेंट। आगे देखिएगा आगे क्या कह रहे हैं इसमें, राज्य का <clears throat> राज्य का ज़्यादातर क्षेत्र दोस्तों जो मैदानी है और हिमालय राज्य के उत्तरी भाग में स्थित है। ये जो हमारा क्षेत्र है, ये वाला ऊपर वाला जो हो जाएगा हमारा इस तरीके का, ये उत्तर प्रदेश का ये ऊपर वाला जो एरिया, इस एरिया में दोस्तों ये हिमालयी क्षेत्र है, ठीक है, हिमालयी क्षेत्र है, तो ये हो जाएगा। आगे देखिएगा हिमालय राज्य के उत्तरी भाग में स्थित है, ठीक है। उत्तर प्रदेश को तीन भागों में बांटा जा सकता है। कितने भागों में उत्तर प्रदेश को तीन भागों में बांटा जा सकता है, जिसमें पहला है उत्तर हिमालय में क्षेत्र, दूसरा यह बहुत ही बीहड़ और विविध क्षेत्र है, ठीक है ना। और इसकी टोपोग्राफी 300 मीटर से लेकर कौन से दोस्तों 5000 मीटर तक की ऊंचाई तक है। जो इसकी टोपोग्राफी है दोस्तों 3000 मीटर से लेकर 5000 मीटर तक की ऊंचाई तक पहुंचते पहुंचते ही दोस्तों अलग अलग हो जाती है, ठीक है। और देखिएगा <clears throat> दूसरा भाग जो है दोस्तों उसका मध्य में स्थित गंगा के मैदानी इलाके हैं। जो दूसरा भाग है वो इसका कौन सा, मध्य में स्थित गंगा के मैदानी इलाके। यह बहुत ही उपजाऊ और जलोढ़ मिट्टी वाला क्षेत्र है। कौन सा दोस्तों, ये बीच वाला जो क्षेत्र है मध्य क्षेत्र। बताऊंगा तीनों भाग कैसे कैसे हैं। और इसका लैंडस्केप जो है दोस्तों एकदम क्या है, सपाट है, प्लेन है। यहाँ कई झीलें और नदियां हैं आदि। इस तीसरे भाग में दोस्तों दक्षिण मध्य, तीसरा भाग जो है दोस्तों उसका दक्षिण में स्थित है विंध्याचल पर्वत श्रेणी का पठार है। कौन सा दोस्तों, यहाँ पर आ जाएंगे नीचे। कई सख्त चट्टानों की परतें हैं और मैदानों, पहाड़ों, घाटियों और पठार की विविध टोपोग्राफी है, ठीक है ना। इस क्षेत्र में पानी सीमित है। कौन सा दोस्तों, विंध्याचल वाला क्षेत्र जो दक्षिण में स्थित है, वहां की हम बात कर रहे हैं। अब देखिए दोस्तों ये जो हमारा राज्य है भारत के किन किन राज्यों से अपनी सीमा साझा करता है।
अभी बता चुका हूँ, नौ राज्यों सीमा साझा करता है, वो कौन कौन सा देखेंगे सारा का सारा कुछ, ठीक है ना। देखिए दोस्तों, पहले तो मैं आपको बता दूं कौन सा तीन भागों में इसको विभाजित करना है। देखिएगा, इसको मिटा लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, चल भाई निकल। देखिएगा, पहला क्षेत्र आपका हिमालयी क्षेत्र, दूसरा क्षेत्र मध्य का मैदानी क्षेत्र जहाँ पे दोस्तों गंगा वंगा गंगा जी बहती हैं, ठीक है ना। ये वाला क्षेत्र तो दोस्तों जलोढ़ मिट्टी के कारण बहुत ज़्यादा ही उपजाऊ है, जलोढ़ मिट्टी के कारण बहुत ज़्यादा ही उपजाऊ है। और ये जो ऊपर वाला क्षेत्र है दोस्तों, ये आपका यह हिमालय वाला क्षेत्र, ठीक है। तीसरा क्षेत्र जो हो जाता है आपका, वो हो जाता है दोस्तों यहाँ पे कौन सा, यहाँ पर है दोस्तों विंध्याचल पर्वत श्रेणी, कौन सी, जो हमारे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड और छत्तीसगढ़ के मध्य में स्थित है, विंध्याचल पर्वत श्रेणी, ठीक है, विंध्याचल पर्वत श्रेणी, ठीक है, ये हो जाएगी। तो ये दोस्तों विंध्याचल पर्वत श्रेणी, उसका जो यहाँ पे पठार स्थित है। तो तीन पार्टों में इसलिए उत्तर प्रदेश विभाजित है हमारा, उत्तर प्रदेश तीन पार्टों में विभाजित है, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे क्या कह रहे हैं इसमें, कौन कौन से राज्यों के साथ में ये सीमा साझा करता है, कौन, उत्तर प्रदेश, भारत के किन राज्यों की सीमा में। पहला आपका हिमाचल प्रदेश, ठीक है जी, दूसरा हरियाणा हो गया, बिल्कुल, तीसरा हो गया झारखंड, चौथा हो गया आपका उत्तराखंड, पांचवा हो गया आपका दोस्तों कौन सा, मध्य प्रदेश, सिक्स नंबर पर हो गया दोस्तों कौन सा, छत्तीसगढ़, सेवन्थ पर आपका आपकी हो गई यूनियन टेरिटरी नई दिल्ली, सॉरी दिल्ली, राजस्थान और बिहार। ये हो गए टोटल आपके कितने, नौ। तो नौ राज्यों के साथ में सीमा साझा करता है। ये क्वेश्चन बताइए यूपी के दोस्तों लेखपाल हो गए, बाकी बहुत सारे एग्जाम है, ठीक है ना, लेखपाल हो गया आपका दोस्तों, यूपी पीसीएस वाला हो गया, ठीक है। तो इन एग्जाम में क्या ये क्वेश्चन पूछे नहीं गए हैं क्या, क्या ये क्वेश्चन नहीं पूछे गए ये वाले कि इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जो उत्तर प्रदेश के साथ में सीमा साझा नहीं करता है, नहीं करता है, ठीक है, क्या दोस्तों नहीं करता है। क्या ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे नहीं जा चुके हैं? सब पूछे जा चुके हैं, बस आपका तैयारी करने का पर्पस देखते हैं आपको। इस क्लास को दोस्तों आप तैयार, जिसकी तैयार हो वो रिवीजन के बेसिस पे ले सकता है, जिसकी तैयार ना हो दोस्तों वो अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। अभी बता रहा हूँ जिस तरीके से तैयार करा रहा हूँ वो बहुत बेस्ट वे है, आप जान लेना, ठीक है ना। और इसकी pdf आपको नोट्स चाहिए तो नोट्स बना लेना चाहो तो, या फिर इसकी pdf आप टेलीग्राम चैनल iPaperclasses को ज्वाइन करो जाकर, उसमें आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। वहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना, फिर चाहे उसमें से रिवीजन कर लेना, आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको किस तरीके से करनी है, ठीक है। देखिएगा दोस्तों वो कौन कौन से कौन कौन से स्टेट हैं, थोड़ा सा उनके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि हमने जब मैप लिया ही हुआ है तो उसके बारे में देखे ना, क्या नहीं भाइयों, देखना तो चाहिए बिल्कुल कौन कौन से हैं। देखिएगा जरा काउंटिंग करके देखते हैं कौन कौन से हैं। इसमें हम ले लेते हैं ये रेड वाला। पहला तो हो गया आपका हिमाचल प्रदेश, ओहो ठीक है, पहला हो गया आपका ये रहा हिमाचल प्रदेश, दूसरा हो गया उत्तराखंड, ठीक है ना, और हरियाणा तीन, और ये हो गया राजस्थान चार, मध्य प्रदेश पाँच, ठीक है जी, छत्तीसगढ़ छः, सात और आठ, ठीक है जी, और एक आपका हो जाएगा कौन सा, दिल्ली, ठीक है, तो ये हो गए टोटल नौ जो हमारे किससे, उत्तर प्रदेश की राज्य की सीमा से टच करते हैं। <clears throat> ठीक है, आगे देखिएगा, आगे चलते हैं, आगे क्या कह रहे हैं इसमें, थोड़ा सा इसको स्क्रॉल कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां। अब उत्तर प्रदेश में कौन कौन सी नदियां हैं जो इसमें क्या करती हैं, बहती हैं, उनके बारे में जान लेते हैं दोस्तों। ठीक है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां में यमुना, घाघरा, गंगा, घाघरा और सरयू हैं। ठीक है ना, जो उसकी प्रमुख नदियां हैं। ठीक है स्टूडेंट, जो उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां वो कौन कौन सी हैं, ये इसमें आपकी कौन कौन सी हैं दोस्तों, चार है, यमुना, गंगा, घाघरा और सरयू नदी है। ठीक है ना, कृषि के महत्व के अलावा इन नदियों का धार्मिक महत्व भी बहुत है। कौन कौन सी दोस्तों, इन नदियों का कृषि के महत्व के अलावा भी इन नदियों का धार्मिक महत्व भी बहुत अच्छा है। इस क्षेत्र का मौसम मुख्यतः सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल है दोस्तों, ये विशेषता वाला है। इसमें चार प्रकार के मौसम और नम संतुलित मौसम होता है। उत्तर प्रदेश में ट्रॉपिकल मानसून की प्रकार की जलवायु है। कौन से दोस्तों, उत्तर प्रदेश जो हमारा है ये स्टेट, इसकी जो है मानसून किस तरीके की है, ट्रॉपिकल है। ठीक है ना, जिसमें ऊंचाई के साथ बदलाव आते हैं धीरे धीरे। जैसे हम दोस्तों मतलब देखा जाए तो कि ऊंचाई की तरफ बदलते हैं तो मौसमी बदलाव धीरे धीरे क्या हो जाते हैं दोस्तों, परिवर्तित होने लगते हैं। और इसका दोस्तों सबसे ऊंचा क्षेत्र है अगर देखा जाए तो वो हिमालयी क्षेत्र है। और हिमालयी क्षेत्र दोस्तों सबसे बहुत ठंडा क्षेत्र भी है। ये वाला आपका हो जाएगा, ये वाला जो क्षेत्र है, ये वाला, ये आपका दोस्तों हिमालयी क्षेत्र है और ये बहुत ज़्यादा ठंडा भी है। और यहीं पर दोस्तों भाबर, कौन सा दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं, भाबर और तराई का क्षेत्र भी दोस्तों यहीं पर ही स्थित है। ठीक है ना, भाबर व तराई का क्षेत्र, सब कुछ बताऊंगा दोस्तों, जरा वेट करिएगा, अच्छे तरीके से समझाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। ठीक, और मैदानी इलाकों में दोस्तों देखा जाए तो मौसम के साथ साथ तापमान में भी परिवर्तन आता रहता है, क्योंकि धीरे सिंपल सी बात है दोस्तों, एक एरिया से आप अगर दूसरे एरिया में जाओगे तो थोड़ा सा तो चेंज मिलेगा ना। सिंपल सी बात है दोस्तों, आप तो रह रहे हो उत्तर प्रदेश में, देखिएगा जरा मैं एक बात बताता हूँ आपको, आप रह रहे हो उत्तर प्रदेश में, ठीक ठीक है, अब आप पहुँच गए धीरे धीरे आप पहुँच गए केरल। सिंपल सी बात है दोस्तों, वहाँ की तो लैंग्वेज ही चेंज है, यहाँ की तो कल्चर ही चेंज है, यहाँ का भी कल्चर चेंज है ना दोस्तों। है तो एक, एक इंडिया के state, language change, culture change दोस्तों, मौसम भी चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों हो रहा होता है क्या, आप अगर इधर से उधर जाते हो तो सब जगह उनका तापमान, सिंपल सी बात, जब सारा कुछ चेंज है तो टेम्परेचर भी चेंज होगा ही होगा। ठीक है, तो ये हो गया। अब राज्य में अल, तीन अलग अलग मौसम होते हैं। जो हमारा उत्तर प्रदेश है उसमें तीन अलग मौसम होते हैं। कौन कौन से देखिएगा, राज्य में तीन अलग मौसम होते हैं। सर्दियाँ अक्टूबर से फरवरी, और गर्मियाँ मार्च से लेकर मध्य जून, और बरसात का मौसम जून से लेकर सितंबर तक। ठीक है ना, तो तीन बताए इसमें कौन कौन से। पहला है आपका कौन सा दोस्तों, जो पहला है दोस्तों आपका सर्दियाँ कब से स्टार्ट होती हैं, जो सर्दियां हैं वो कब से? अक्टूबर से लेकर स्टार्ट होती हैं और दोस्तों वो कब तक? होली तक, ठीक है ना, होली तक, यानी कि दिवाली से लेकर होली तक का जो टाइम पीरियड होता है यहाँ पे दोस्तों उत्तर प्रदेश में हो जाती है ये सर्दियों का टाइम पीरियड। दूसरा है आपका कौन सा? गर्मियाँ, ठीक है ना दोस्तों, गर्मियाँ, ठीक। थोड़ा सा दोस्तों राइटिंग ऐसी आएगी क्योंकि अभी नई नई शुरुआत है। इसमें क्या है, गर्मियाँ, गर्मियों में दोस्तों इसका जो स्टार्टिंग होती है वो होती है आपकी दोस्तों कब? जब होली कंप्लीट हो चुकी होगी, यानी कि होली खत्म होने के बाद मार्च, मार्च से लेकर आपका हो जाता है ये जून तक। कब तक दोस्तों? जून तक, ठीक है, जब सावन लगना स्टार्ट होता है, ये हो गया। और जो तीसरा है आपका वो जाता है दोस्तों बरसाती मौसम। कौन सा दोस्तों? बरसाती मौसम। वो कब से स्टार्ट होता है आपका? जून से लेकर और आपका सितंबर तक, जून से लेकर सितंबर तक हो जाता है आपका कौन सा? बरसाती मौसम, ठीक है। तो ये हैं दोस्तों आपके तीन टाइप के मौसम जो उत्तर प्रदेश में हो रहे होते हैं। आगे देखिए, आगे देखते हैं स्टूडेंट आगे क्या कह रहे हैं इसमें। अब <clears throat> चलो भाई इसको थोड़ा सा हटा लेते हैं, ये तो क्लास भी आ गया, ठीक है। तो चलो देखिएगा इसमें क्या अगला आगे क्या कह रहे हैं, मैदानी इलाकों में पूर्व में सबसे ज़्यादा बरसात होती है। दोस्तों जो ये वाला एरिया है ना पूर्व साइड का, ये जो एरिया है ये वाला, जिसमें मैं आपको जो दोस्तों ये क्या कर रहा हूँ हाईलाइट कर रहा हूँ ना, इस एरिया में सबसे ज़्यादा बरसात होती है, ठीक है। साफ कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश गंदा हो गया यार, अच्छा लग रहा है क्या ये? अब अच्छा लगेगा। उत्तर प्रदेश गंदा हो गया था, कोई नहीं चलो ठीक है। तो सबसे ज़्यादा तो पूर्व में सबसे ज़्यादा बरसात होती है, और बाढ़ की जो दोस्तों बाढ़ आती है ना, यहीं बार बार आने की पूरी पूरी समस्या संभावना रहती है। आपने देखा भी होगा दोस्तों, बिहार की तरफ हो गया, हमारा गाजीपुर हो गया, और <clears throat> बलिया, देवरिया, कुशीनगर दोस्तों, इन इन एरिया में पीलीभीत हो गया आपका दोस्तों, इनमें सबसे ज़्यादा बाढ़ आती रहती है, ठीक है ना। तो इन एरियो में दोस्तों सबसे ज़्यादा बाढ़ आती है, इसी वजह से दोस्तों ये पूर्व साइड के एरिया में सबसे ज़्यादा बरसात होती है। और देखा जाए तो दोस्तों मथुरा वाला जो क्षेत्र होता है इसमें सबसे कम बरसात होती है। कहाँ दोस्तों? मथुरा वाले एरिए में, ठीक। देखते हैं हम आगे, देखिए क्या क्या कह रहे हैं इसमें। बाढ़ से फसलों, संपत्ति, जीवन को बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है। जो जीवनी लाइफ है दोस्तों उसको भी बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। गर्मियों में सूखी और गर्म हो जाती हैं। जो गर्मियाँ होती हैं दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा सूखी और गर्म होती हैं, जिसमें औसत तापमान दोस्तों 45 डिग्री के लगभग आसपास रहता है। और जो दोस्तों डस्ट, जो धूल होती है ना, धूल एकदम जो गर्म हवाएं चलती हैं, लू जैसी चलती हैं दोस्तों गर्मियों के टाइम पीरियड पे। और सालाना बरसात जो दोस्तों लगभग होती है नौ सौ नब्बे मिलीमीटर तक की होती है उत्तर प्रदेश में, जिसमें पिचासी प्रतिशत जो दोस्तों मानसून में, और बरसात के दिनों में लगभग तापमान में थोड़ी सी कमी आ जाती है, ठीक है ना। तो ये है दोस्तों हमारे यहाँ का दोस्तों क्या एक मौसमी टाइप मिजाज उत्तर प्रदेश का।
अगर देखा जाए दोस्तों जो सर्दियाँ जो होती है ना वो भी बहुत ठंडी होती हैं, जिसमें पारा जो दोस्तों लगभग लगभग कितने चार डिग्री तक गिर जाता है, चार डिग्री तक, ठीक है ना, एज कंपेयर टू नैनीताल, ठीक है ना। नैनीताल में भी दोस्तों लगभग इतना ही रहता है, तो नैनीताल वाली फीलिंग भी आ जाती है कभी कभी दोस्तों उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो कोहरे से राज्य के कई इलाकों में हालात पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, ठीक है ना। जो दोस्तों आपके ये वाले इलाके हैं ना, हिमालय वाले क्षेत्र के जितने भी जिले हैं आपके इसमें, ठीक है ना, इन जिलों में दोस्तों मैक्सिमम जो दोस्तों आपका ये वाला एरिया है, ये वाला जिसमें मैं आपको कर रहा हूँ, इन एरियो में सबसे ज़्यादा ठंड पड़ती है, ठीक है। आगे चलते हैं उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था क्या कह रहे हैं इसमें, जरा इसमें देखिएगा। चलो भाई, उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था किस तरीके की है? जो उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था के हिसाब से अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है, ठीक। राज्य की अर्थव्यवस्था के सबसे बड़े भाग कृषि और कौन सा है दोस्तों, सर्विस सेक्टर है। एग्रीकल्चर और सर्विस सेक्टर दोनों है इस टाइम पे। सेवा क्षेत्रों में पर्यटन और होटल उद्योग और रियल एस्टेट, वित्तीय और बीमा परि बीमा परि परामर्शी शामिल है। मतलब जो अपने अपने तरीके से दोस्तों इस मतलब रियल एस्टेट है वो सभी उत्तर प्रदेश में शामिल हैं। और जो हमारे यहाँ का दोस्तों जो एक प्रमुख व्यवसाय है वो क्या है, प्रमुख व्यवसाय कृषि है हमारे यहाँ का, ठीक है ना, जिसमें से गेहूं मुख्य फसल है और गन्ना वाणिज्यिक फसल है, ठीक है। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि हमारे यहाँ की प्रमुख फसल कौन सी है, मुख्य फसल, वो हो जाएगी आपकी गेहूं, एक क्वेश्चन। अगर आपसे पूछा है वाणिज्यिक फसल कौन सी है, तो दूसरा क्वेश्चन आपका ये तैयार हो गया गन्ना, ठीक है, क्योंकि सबसे ज्यादा चीनी का प्रोडक्शन कहाँ से होता है दोस्तों, उत्तर प्रदेश से ही हो रहा होता है, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या कह रहे हैं इसमें, देखिएगा। देश का लगभग सत्तर प्रतिशत भाग जो है ना दोस्तों गन्ना उत्तर प्रदेश से आता है देश में, सेवेंटी परसेंटेज, याद रहे। राज्य में स्थानीय और बड़े उद्योग भी है, जिसमें स्टील है आपका, टेक्सटाइल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, चमड़े, केबल, इंजीनियरिंग उत्पाद आदि, ऑटोमोबाइल, रेलवे कोच, वैगन्स, विद्युत उपकरण आदि का निर्माण होता है। सभी बताऊंगा आपको दोस्तों किस किस का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, सब कुछ है। जैसे चलो कोई नहीं, राज्य में कई लघु उद्योग भी हैं। कौन से दोस्तों, छोटे उद्योग भी हैं और बड़े उद्योग भी हैं, दोनों तरीके के उद्योग हैं। और उत्तर प्रदेश सॉफ्टवेयर और इलेक्ट्रॉनिक के क्षेत्र में दोस्तों प्रत्यक्ष और विदेशी निवेश भी आकर्षित कर रहा है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक के क्षेत्र में दोस्तों जो हमारे ये होता है ना सॉफ्टवेयर और लगभग हर तरीके के दोस्तों जिसमें लगता है कि, और इसका जो दोस्तों IT sector वाला जो उत्तर प्रदेश में जो सबसे बड़ा हब है वो है आपका नोएडा। कौन सा दोस्तों, नोएडा। नोएडा प्रौद्योगिकी उद्योग का सबसे बड़ा हब भी बनाते जा रहे हैं। कौन सा दोस्तों, नोएडा, ठीक। कानपुर भी है आपका, नोएडा भी है आपका, ठीक है ना। तो ये दो हो जाएंगे आपके इसमें, ठीक। तो चलिए दोस्तों क्लास को आप हम यहीं तक ही रखते हैं आज, क्योंकि बहुत लंबी हो जाएगी क्लास, क्योंकि काफ़ी कुछ है पढ़ाने के लिए, तो पढ़ाते रहो पढ़ाते रहो, बहुत ज़्यादा है, पर थोड़ा थोड़ा करेंगे क्लास को, बहुत बेस्ट वे में करने की कोशिश करेंगे ना, ऐसे थोड़ी ना कि एकदम से आप अच्छी तार देंगे, नहीं। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ तक अपनी क्लास को हम एंड करते हैं, मिलते हैं दोस्तों कल की क्लास में। तो चलिए दोस्तों, गुड बाय।